आना चाहते हैं तो स्थित्यों का आकड़न करके वो अपना-पना रास्ता ढून रहे हैं अधन्य अधक जी राश्पती जी का भाशन एक प्रकार से तथ्षों के आधार पर हकीकतों के आधार पर एक बहुत बड़ा दस्तावेज हैं जो देश के सामने राश्पती जीन परस्तावेज और इस पूरे दस्तावेज को आप देखेंगे तो उन हकीकतों को समेटने का प्रयास किया है जिससे देश की स्पीड से प्रगद्य कर रहा है किस केल के साथ गतिवीधियों का विस्तावर हो रहा है उसका लेखा जोखा आधने रास्तपती जी ने प्रस्तुत किया है अधन रास्तपती जी ने भारत के उजवल भविश्य को धान में रखते भी है चार मजबूत स्तंभों पर हम सब का धान केंद्रित किया है और उनका सही सही आकलन है कि देश के चार स्तंभ जितने जादा मजबूत होंगे जितने जादा विक्सित होंगे जितने जादा समर्द होंगे हमारा देश उतना ही समर्द होगा उतना ही तेजी से समर्द होगा और उन्होंने इन चार स्तंभों का उलेक करते भी है देश की नारी शक्ति देश की युवाश शक्ति